नमस्कार। प्रादेशिक समाचार दर्शन में आप सभी का स्वागत है। इस कार्यक्रम के जरिए हम आपको बताने जा रहे हैं विभिन्न जिलों में राष्ट्रीय पोषण माह के तहत आयोजित कार्यक्रमों के बारे में। आइए इस अंक की शुरुआत करते हैं। भिंड जिले में पोषण माह के अंतर्गत स्थानीय निकाय और आंगनवाड़ी केंद्र स्तर पर पोषण जागरूकता को जन आंदोलन का स्वरूप देने के लिए निरंतर जागरूकता गतिविधियां चल रही है। इसके प्रथम दिन की शुरुआत पोषण रैली, प्रभात फेरी और पौष्टिक पोषण प्रसाद वितरण से हुई। अधिक ब्यौरा दे रहे हैं हमारे भिंड संवाददाता।
भिंड जिले में भी महिला और बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार का पांचवा राष्ट्रीय पोषण माह अभियान एक सितंबर से शुरू होकर 30 सितंबर 22 तक चलेगा। इस बार इसका मुख्य उद्देश्य महिला और स्वास्थ्य और बच्चा और शिक्षा पर केंद्रित है। इसके आयोजन का मुख्य उद्देश्य जिले के सभी ग्राम पंचायतों तक पोषण और स्वास्थ्य के बारे में लोगों को जागरूक करना है। पोषण अभियान का मुख्य उद्देश्य कुपोषण की समस्या पर प्राथमिकता के आधार पर काबू पाना है। इसलिए सरकार ने पोषण 2.0 के तहत पोषक तत्व वितरण, पहुंच व परिणाम को सुदृढ़ बनाने व स्वास्थ्य कल्याण व रोग व कुपोषण के प्रतिरोध की क्षमता बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित किया है। राष्ट्रीय पोषण माह 2022 के तहत महिला एवं बाल विकास विभाग ने ग्राम पंचायत स्तर तक कार्यक्रमों की रूप श्रृंखला तैयार की है, जिनका उद्देश्य आम जन के बीच पोषण को लेकर जागरूकता पैदा करना है। इसके अतिरिक्त गर्भवती व शिशुओं को दूध पिलाने वाली माताओं की पहचान कर उन तक भी पहुंचने की तैयारी है। जिले में समग्र पोषण अभियान के लिए प्रधानमंत्री की व्यापक योजना शुरू हुई है, जिसे राष्ट्रीय पोषण मिशन के रूप में भी जाना जाता है। सरकार का प्रमुख कार्यक्रम छह साल से कम उम्र के बच्चों, गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए पोषण संबंधी परिणामों में सुधार करना है। सितंबर के महीने में प्रतिवर्ष मनाए जाने वाले पोषण अभियान का उद्देश्य कुपोषण की चुनौती का समाधान करना है। इस वर्ष भारत पांचवा राष्ट्रीय पोषण माह मना रहा है, अच्छे पोषण और इसकी महत्वपूर्ण भूमिका का संदेश हर नुक्कड़ तक पहुँचाने के लिए सितंबर माह में विभिन्न गतिविधियाँ की जा रही हैं, जिसमें गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं, छह साल से कम उम्र के बच्चों और किशोरों पर लड़कियों, स्वस्थ भारत की दृष्टि को साकार करने के लिए विशेष ध्यान रखा जा रहा है। प्रादेशिक समाचार दर्शन आकाशवाणी के लिए भिंड से अनिल शर्मा।
राष्ट्रीय पोषण माह के तहत बैतूल जिले में बच्चों की देखभाल की जा रही है। अधिक जानकारी के साथ जुड़ गए हैं हमारे बैतूल संवाददाता।
प्रतिवर्षानुसार इस वर्ष भी एक सितंबर से महिला एवं बाल विकास विभाग के तत्वावधान में आंगनवाड़ी केंद्रों में राष्ट्रीय पोषण माह का आयोजन किया जा रहा है। इसके तहत विभिन्न गतिविधियों का संचालन आगामी 30 सितंबर तक किया जाएगा। राष्ट्रीय पोषण माह के तहत महिला स्वास्थ्य, बच्चा और शिक्षा, पोषण के साथ पढ़ाई, जल प्रबंधन और संरक्षण, गर्भावस्था में स्वास्थ्य जाँच एवं पोषण देखभाल, स्तनपान एवं समय पर ऊपरी आहार आदि विषय पर व्यापक प्रचार प्रसार एवं जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। इसके साथ ही पोषण वाटिका, शारीरिक माप अभियान, कुपोषित बच्चों का चिन्हांकन, विशेष बाल भोज का आयोजन, पोषण मटका आदि अन्य गतिविधियों का आयोजन किया जा रहा है। बैतूल महिला बाल विकास विभाग की सीडीपीओ नीरजा शर्मा ने बताया कि इस वर्ष सशक्त सबल नारी साक्षर बच्चा स्वस्थ भारत टैग लाइन का निर्धारण किया गया है, जिसके तहत पूरे माह कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं।
इस पूरे माह में चार विषयों पर गतिविधियाँ केंद्रित होंगी। पहला महिला और स्वास्थ्य, दूसरा बच्चा शिक्षा, पोषण भी पढ़ाई भी, तीसरा लिंग संवेदनशीलता, जल संरक्षण और प्रबंधन, चौथा है जनजातीय क्षेत्रों में महिलाओं और बच्चों के लिए पारंपरिक भोजन। इस माह के आयोजन के मुख्य उद्देश्य हैं जीवन के प्रथम एक हज़ार दिवस के दौरान स्वास्थ्य एवं पोषण के प्रति जागरूकता लाना, गर्भावस्था में स्वास्थ्य जाँच, पोषण देखभाल, सीधे स्तनपान और केवल स्तनपान, समय पर ऊपरी आहार विषय में जागरूकता लेके आना, एनीमिया मुक्त भारत के लिए आयरन के सेवन के साथ साथ खाद्य विविधता संबंधी जागरूकता लेके आना, पाँच वर्ष तक के बच्चों की शारीरिक वृद्धि, निगरानी, किशोरी शिक्षा, पोषण शिक्षा, सही उम्र में विवाह होना, सफाई एवं स्वच्छता, इसमें पोषण में जागरूकता लेके आना और जो पोषण पंचायत है उन सक्रिय करते हुए पोषण विषय को जन आंदोलन का रूप देना।
Pradeshik समाचार दर्शन के लिए बैतूल से मयंक भार्गव।
पश्चिम निमाड़ का बड़वानी जिला आदिवासी बाहुल्य जिला होकर जिले में बच्चों में कुपोषण एक बड़ी समस्या रही है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के आह्वान पर सितंबर माह पोषण माह के रूप में मनाया जा रहा है। ऐसे में बड़वानी जिले में क्या कुछ किया जा रहा है बच्चों में पोषण के स्तर को सुधारने के लिए, बता रहे हैं हमारे संवाददाता।
जिले में इस दौरान 1 से 30 सितंबर तक पोषण माह का आयोजन किया जा रहा है। इस दौरान जागरूकता रैली, दीवार नारा लेखन, समुदाय के साथ चर्चा, आंगनबाड़ी केंद्रों पर गर्भवती एवं धात्री महिलाओं के साथ पोषण चर्चा, पोषण जागरूकता कार्यक्रम, जिला स्तरीय टास्क फोर्स का गठन तथा स्वास्थ्य परीक्षण के साथ ही पोषण स्तर में सुधार के अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। उम्मीद है कि केंद्र सरकार द्वारा आकांक्षी जिले में शामिल बड़ौनी जिले में कुपोषण से मुक्ति के लिए पोषण माह मील का पत्थर साबित होगा। इस संबंध में महिला एवं बाल विकास अधिकारी रतन सिंह मुनिया ने बताया कि
वर्तमान में एक सितंबर से 30 सितंबर तक पोषण माह अभियान हमारे सत्रह सौ चौरासी आंगनवाड़ी केंद्रों में संचालित है, जिसमें इसका मुख्य उद्देश्य है एक हज़ार दिवस के अंदर जो गर्भावस्था है उनका विशेष देखभाल करना, एनीमिया मुक्त भारत, पोषण ग्राम पंचायतों का चिन्हांक कर चिन्हांकित कर उनमें विशेष आहार के माध्यम से समझाइश देना कि कौन से आहार से बच्चा स्वस्थ होता है। और हमारा जो पोषण है जहाँ जीरो से पाँच वर्ष तक के बच्चे हैं उनमें वजन अभियान और उसके उनको समझाइश के माध्यम से हेल्दी बच्चा हो वो हमें इस अभियान में ग्रामवासियों को बताना।
Pradeshik समाचार दर्शन के लिए बड़वानी से मैं शिवपाल सिंह सिसोदिया।
आगरमालवा जिले में भी सितंबर माह को पोषण माह के रूप में मनाया जा रहा है। इस बारे में और जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
प्रत्येक बच्चे को स्वस्थ सुपोषित बनाए जाने तथा अभिभावकों और समुदाय को जागरूक बनाने के उद्देश्य से महिला एवं बाल विकास विभाग आगर मालवा द्वारा मनाए जा रहे पोषण माह के तहत आयोजित की जा रही विभिन्न गतिविधियों के बारे में और अधिक जानकारी दे रही हैं आगर मालवा की परियोजना अधिकारी मनीषा चौबे।
इसके तहत हम लोगों को बच्चों के जो एक हजार दिवस की अवधारणा है, महिलाओं के लिए एक हजार दिवस की अवधारणा है, बच्चों के स्वास्थ्य और पोषण, स्वास्थ्य मॉनिटरिंग, इन सब चीजों पर हम लोगों को गतिविधियों को फोकस करना है। इसी कार्यक्रम में हमारे आगामी समय में 22 सितंबर को और 26 सितंबर को एक तो लाडली लक्ष्मी बालिकाओं का सम्मान समारोह आयोजित होना है और इसके अलावा 26 सितंबर को स्वस्थ बालक बालिका प्रतिस्पर्धा का आयोजन बड़े स्तर पर किया जाने का प्रावधान किया गया है। इन गतिविधियों को हमको जन आंदोलन पोर्टल पे एंट्री की जानी है। विभाग द्वारा लगातार इसमें अपना पार्टिसिपेशन दिखाया जा रहा है। इसके अलावा हमारे सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर बाल भोज का एक आयोजन किया जाता है, जिसके माध्यम से हम बच्चों को विशेष भोज प्रदान करते हैं।
Pradeshik समाचार दर्शन के लिए आगर मालवा से मैं महेश शर्मा।
शिवपुरी जिले में कुपोषण को कम करने के लिए पोषण माह आयोजित किया जा रहा है। इस दौरान जिले में महिला और बाल विकास विभाग द्वारा पोषण की घंटी कुपोषण से छुट्टी अभियान चलाया जा रहा है। और अधिक जानकारी के साथ जुड़ गए हैं हमारे शिवपुरी संवाददाता।
इस अभियान में लोगों की भागीदारी बढ़ाकर और समुदाय के बीच पोषण के बारे में जागरूकता लाकर कुपोषण को कम करना इसका उद्देश्य है। जिले में महिला सुपोषण सखी, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और आशा कार्यकर्ता तथा माताओं को साथ लेकर कुपोषण कम करने की मुहिम शुरू की गई है। इस अभियान में पिछले दिनों सुरवाया व भदा बावड़ी गांव में जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए गए। इस दौरान आदिवासी बहुल गाँवों में व अन्य गाँवों में यहाँ कुपोषण ज्यादा है या कमजोर बच्चे हैं, वहाँ पर इन गाँवों में जन भागीदारी बढ़ाकर सुपोषण सखी, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और आशा कार्यकर्ताओं के माध्यम से कुपोषित बच्चों को पास की एनआरसी तक लाया जा रहा है। एनआरसी में बच्चों को निःशुल्क इलाज किया जा रहा है। महिला एवं बाल विकास विभाग के जिला कार्यक्रम अधिकारी देवेंद्र सुंदरयाल ने बताया कि अभियान के अंतर्गत विभिन्न जागरूकता कार्यक्रम संचालित किए जा रहे हैं। लोगों की भागीदारी बढ़ाकर और समुदाय के बीच पोषण के बारे में जानकारी दी जा रही है। डीपीओ ने बताया कि इस तरह की मुहिम के अच्छे परिणाम सामने आए हैं और बीते दिनों में ढाई हजार से ज्यादा बच्चे कुपोषण मुक्त हुए हैं। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए शिवपुरी से रंजीत गुप्ता।
राष्ट्रीय पोषण माह के अंतर्गत बालाघाट जिले के शहरी और ग्रामीण अंचलों के सभी आंगनवाड़ी केंद्रों में विविध कार्यक्रमों का आयोजन 5 सितंबर शिक्षक दिवस से लगातार 16 सितंबर तक किया गया। इस संबंध में हमारे बालाघाट संवाददाता श्रीनिवास चौधरी ने जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग मनीषा लुम्बा से बातचीत की।
मैडम अभी जिले में राष्ट्रीय पोषण माह का आयोजन किया गया है।
जी।
किस प्रकार से जिले में आयोजन किया जा रहा है और क्या क्या कार्यक्रम हुए हैं जिससे कि लाभार्थी लाभान्वित हों?
बिल्कुल। हमारे यहाँ जो एक से तीस सितंबर तक जो पोषण माह पोषण माह शुरू हुआ है, इसमें अलग अलग तरीके की गतिविधियों का हम जिले में आयोजन कर रहे हैं। सबसे पहले तो विभिन्न गतिविधियों का हमारे तरफ से एक कैलेंडर जारी हुआ है, जिसमें कि पर डे अलग अलग गतिविधियों का हम लोग आयोजन कर रहे हैं। इसमें सबसे पहले तो जैसे कि सभी जानते हैं, इसमें हमने ज़ीरो से छः वर्ष तक के बच्चों के साथ साथ किशोरी बालिकाओं को भी शामिल किया है। साथ में गर्भवती और धात्री महिलाओं को भी, उनके भी पोषण स्तर में सुधार के लिए पूरे प्रयास किए जा रहे हैं। पोषण स्तर में सुधार के लिए अलग अलग प्रयास हो रहे हैं। इसमें हमने सबसे पहले एक नवाचार के रूप में हमने फ़र्स्ट डे जैसे ही हमारा ये शुरू हुआ है माह, उसमें हमने हर एक आंगनबाड़ी केंद्र पे एक फलदार पौधे को लगाया का रोपण किया है। इससे ये है कि उनको सबको एक मैसेज गया है और सभी जगह हमने इसमें प्रेरित किया है कि हर जगह जहाँ भी आपको उपलब्ध हो, स्थल उपलब्ध हो, वहाँ आप फलदार पौधे लगाएँ और इनका उपयोग हम इन्हीं बच्चों के लिए और महिलाओं के लिए करेंगे। साथ में अन्य कई गतिविधियाँ हमने आयोजित की है, लेकिन विशेष रूप से हमने उन लोगों को इस गतिविधि में शामिल किया है जिन्होंने एडॉप्ट एन आंगनवाड़ी के अंतर्गत हमारी आंगनवाड़ियों को गोद में लिया है।
वर्षा ऋतु में मच्छर जनित रोग मलेरिया की शिकायत बढ़ने लगती है, जिसके लिए नियंत्रण को लेकर शासन कार्यक्रम आयोजित करता है। अशोकनगर जिले में मलेरिया नियंत्रण कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसमें मीठी मीठी गोलियों के माध्यम से खुराक दी जा रही है। और ब्यौरा हमारे अशोकनगर संवाददाता से।
अशोकनगर जिले में मच्छर जनित रोग मलेरिया के प्रभावी नियंत्रण को लेकर आयुष विभाग द्वारा मलेरिया नियंत्रण कार्यक्रम चलाया जा रहा है।
जिला आयुष अधिकारी डॉक्टर विनोद कुमार धाकरे ने बताया कि यह कार्यक्रम 10 सितंबर से 24 अक्टूबर तक तीन चरणों में चलेगा, जिसके अंतर्गत अशोकनगर के सर्वाधिक मलेरिया प्रभावित 17 ग्रामों में मलेरिया से बचाव हेतु होम्योपैथिक दवा मलेरिया ऑफ 200 खिलाई जा रही है। आयुष विभाग के कर्मचारी, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं आशा कार्यकर्ता द्वारा घर घर जाकर यह दवा खिलाई जा रही है। पूरे जिले में सत्रह गाँवों के लगभग साढ़े उन्नीस हजार लोगों को दवाई सेवन कराने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। प्रथम चरण में लगभग चौदह हजार लोगों को यह दवा खिलाई गई है। श्री धाकरे ने बताया कि इस होम्योपैथिक गोली के माध्यम से मलेरिया से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो जाती है, जिसके प्रभाव के चलते मलेरिया का वायरस एक वर्ष के लिए निष्क्रिय हो जाता है। इस दवा के कोई साइड इफेक्ट नहीं है। जाहिर है वर्षा ऋतु के मौसम में मच्छरों द्वारा फैलाई जा रही मलेरिया बीमारी के प्रभावी नियंत्रण को लेकर होम्योपैथिक की मीठी मीठी गोली प्रभावी सिद्ध हो रही है। अशोकनगर के सर्वाधिक मलेरिया प्रभावित सत्रह ग्रामों के रहवासी लाभान्वित हो रहे हैं। समाचार दर्शन के लिए अशोकनगर से डॉक्टर नीरज शुक्ला की रिपोर्ट।
Pradeshik Samachar Darshan के आज के अंक में बस इतना ही। अगले सप्ताह फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार। आलेख और वाचन स्वर संयुक्ता बनर्जी, प्रस्तुति प्रादेशिक समाचार एकांश, भोपाल।